आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। माता रानी का आगमन सबके घर में होने ही वाला है। तो आज हम बनाएँगे व्रत स्पेशल, अंदर से सॉफ्ट, बाहर से क्रिस्पी और करारा, फुला फुला सबका पसंदीदा साबूदाना वड़ा। ये कितना क्रिस्पी है, इसकी आवाज़ तो आपने सुनी होगी। अब हम इसे तोड़ के देखते हैं। तो देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट है और इसे बनाने के सारे टिप्स आज के वीडियो में हम देखेंगे। साथ ही में हम बनाएँगे इसी के साथ दो व्रत स्पेशल चटनियाँ जो इसका स्वाद कई गुना बढ़ा देगी। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और ऐसी ही बहुत सारी नवरात्रि स्पेशल व्रत रेसिपीज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।
हेलो एवरीवन, Desi Food and Travel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Crispy sabudana vada बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ करीब आधा बाउल साबूदाना। मीडियम साइज़ के साबूदाने का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको हम दो पानी से धो के क्लीन कर लेंगे। हल्के हाथों से हम इसे मसल के धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च है वो सारा निकल जाए और इस पानी को हम ड्रेन कर देंगे। मैंने इसे धो के क्लीन कर लिया है और थोड़ा सा पानी हमें साबूदाने के ऊपर रखना है। अब हम इसे तीन से चार घंटे के लिए सोक होने देंगे या फिर आप इसे ओवरनाइट भी सोक कर सकते हो। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा साबूदाना भीग चुका है। एक दाना मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। मैंने इसे ओवरनाइट सोक कर लिया था, तो अब हम इसे थोड़ा खुला खुला कर लेंगे। साथ ही में हम इस्तेमाल करेंगे दो से तीन हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है, थोड़ी सी अदरक, उसे भी फाइन चॉप कर लिया है और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। आप अगर इसमें से कोई भी चीज़ व्रत में ना इस्तेमाल करते हो तो उसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही में हमें चाहिए दो बिग साइज़ के उबले हुए आलू। अगर छोटे हो तो आप तीन से चार इस्तेमाल कीजिए। और आलू को मैंने उबाल के ठंडा कर लिया है। गरम आलू का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। जब आलू ठंडे हो जाए तब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो दोनों आलू को मैं ग्रेट कर लूँगी। तो ग्रेटेड आलू हमारे रेडी हो चुके हैं। साथ ही में भुनी हुई मूंगफली को मैंने दरदरा पीस लिया है। फाइन पेस्ट हमें नहीं चाहिए, इसी तरह से हम इसे दरदरा पीस लेंगे। अब सबसे पहले एक बाउल्स में हम डालेंगे भीगा हुआ साबूदाना, ग्रेटेड किया हुआ उबला हुआ आलू, भुनी हुई मूंगफली जिसे हमने दरदरा पीस लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अनुसार ग्रीन चिली, बारीक कटी हुई अदरक और साथ ही में बारीक कटा हुआ धनिया। इसमें से कोई भी चीज़ का इस्तेमाल अगर आप व्रत में ना करते हो तो उसे आप स्किप कर दीजिएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच जीरा।
साथ ही में टेस्ट के अनुसार व्रत वाला नमक। तो करीब डेढ़ चम्मच नमक का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है और एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बट आपके पास हो तो आप इसे ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसका डो बना लेंगे। तो यहाँ पे हमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है, हमने जो बॉइल्ड पोटैटो का इस्तेमाल किया है उसी के साथ में हम अपना डो बना लेंगे। तो देखिए लगभग हमारा डो बन के रेडी हो चुका है। लगभग पाँच से छः मिनट मुझे डो बनाने में लगे। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून तेल और इसको अच्छी तरह से स्मूथ कर लेंगे। तो ये हमारा डो बन के बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे देंगे पाँच से दस मिनट का रेस्ट और हम बना लेते हैं व्रत स्पेशल चटनी। तो सबसे पहले हम बनाएंगे व्रत स्पेशल मूंगफली की चटनी। तो इसके लिए मैंने इस्तेमाल कर रही हूँ करीब एक कटोरी भुनी हुई मूंगफली। मूंगफली को मैंने भून के इसके छिलके निकाल लिए हैं, या फिर आप डायरेक्ट रोस्टेड मूंगफली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको हम मिक्सर के जार में ऐड कर देंगे। साथ ही में मैं इसमें ऐड करूँगी दो कटी हुई ग्रीन चिली, आधा चम्मच जीरा, टेस्ट के अनुसार थोड़ा सॉल्ट और थोड़ी सी कटी हुई अदरक। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक नींबू का रस और आवश्यकता अनुसार थोड़ा पानी और इसे मिक्सर में पीस लेंगे। तो ये हमारी झटपट बनने वाली मूंगफली की चटनी बनके बिल्कुल रेडी है। इसे तड़का हम बाद में लगाएंगे जब हम दूसरी चटनी भी रेडी कर लेंगे। अब हम बनाएंगे व्रत स्पेशल धनिया की चटनी। मैंने इसे धो के अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। इसमें हम इस धनिया की डंडी का इस्तेमाल करेंगे, इससे चटनी में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। हमें चाहिए एक कटोरी दही। दही अगर हमारा खट्टा है तो बहुत बढ़िया, अगर दही हमारा खट्टा नहीं है तो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे करीब आधे नींबू का रस। दही अगर आपका खट्टा हो तो आप नींबू को स्किप कर सकते हैं। अब सबसे पहले मिक्सर जार में हम डालेंगे धनिया, साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा, टेस्ट के अनुसार नमक, जो भी नमक आप व्रत में इस्तेमाल करते हो, दो से तीन ग्रीन चिली। आप अपने तीखेपन के अनुसार ग्रीन चिली को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और थोड़ी सी छिली हुई अदरक और साथ में आधे नींबू का रस और थोड़ा पानी डाल के पहले हम इसका पेस्ट बना लेंगे। इसे हमने पीस लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कटोरी दही और फिर से मिक्सर में घुमा लेंगे। तो ये हमारी झटपट बनने वाली चटपटी सी व्रत स्पेशल चटनी बनके बिल्कुल रेडी है। अब हम लगाएंगे चटनी को फाइनल तड़का। एक छोटे बर्तन में मैंने दो चम्मच तेल डाल के उसे गर्म कर लिया है। हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और साथ ही में चार से छः कड़ी पत्ता। गैस का फ्लेम हमें रखना है लो। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये जब अच्छी तरह से भून जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन से चार छोटी लाल मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास में है तो आप ऐड कीजिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये हमारा तड़का बनके बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे ऐड कर देंगे चटनी के ऊपर।
दोनों व्रत स्पेशल चटपटी सी चटनियाँ बनके हमारी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें डाल देंगे तड़का। तो करीब एक से दो चम्मच तड़का हम दोनों में ऐड कर देंगे। देखिए, देखने में ये कितनी बढ़िया दिख रही है और खाने में तो इसका स्वाद कई गुना ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए इसके साथ के लिए फटाफट से वड़े तैयार कर लेते हैं। तो साबूदाना वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम हाथों को लगा लेंगे थोड़ा सा तेल और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना के इसे गोल गोल कर लेंगे। पहले डो को एक हाथ से थोड़ा गोल गोल करने की कोशिश कीजिए, फिर दोनों हाथों के बीच में लेके उसे हल्का सा प्रेस कर दीजिए। तो बहुत ही आसानी से हमारा साबूदाना वड़ा बनके बिल्कुल रेडी है। मीडियम साइज़ का साबूदाना वड़ा हम बनाएँगे, ना ही ज़्यादा छोटा और ना ही ज़्यादा बड़ा। एक और वड़ा मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो डो का एक छोटा सा हिस्सा हम हाथ में लेंगे और उसे एक हाथ से गोल करने की कोशिश करेंगे। फिर हम उसे दोनों हाथों के बीच में रोल करेंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे। सिंपल से हमारा वड़ा तैयार हो गया। इसी तरह से हम सारे वड़े बना के रेडी कर लेंगे। साइड में तेल गरम होने के लिए मैंने कढ़ाई में रख दिया था, तो तेल हमारा गरम हो चुका है। अब एक एक करके साबूदाना वड़ा हम इसके अंदर डाल देंगे। तो जितनी बड़ी हमारी कढ़ाई हो उस हिसाब से हम साबूदाना वड़ा डालेंगे। लगभग पाँच से छः वड़े मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और गैस का फ्लेम हमें रखना है मीडियम। वड़ा डालते ही हमें तुरंत इसे हिलाना नहीं है, लगभग एक से डेढ़ मिनट बाद हल्के हल्के हाथों से हम इसे चला लेंगे। तो देखिए लगभग दो से तीन मिनट में सारे वड़े तेल के ऊपर आ चुके हैं। तो अब हम इसे चेंज कर लेंगे। दोनों साइड से हल्का सुनहरा कलर इसे नहीं आ जाता तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। साबूदाना वड़ा सेकने में लगभग छः से सात मिनट लगते हैं और हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है ताकि ये बाहर से कुरकुरा और अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाए। तो देखिए कितना सुंदर सा गोल्डन कलर हमारे साबूदाना वड़े में आ चुका है। बस इसी स्टेज तक हमें इसे फ्राई करना है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो इसी तरह से सारे वड़ों को हम फ्राई कर लेंगे। फुला फुला Crispy Sabudana vada बनके हमारा बिल्कुल रेडी है। ये कितना क्रिस्पी है, इसकी आवाज़ हम सुनते हैं। मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। जितना बाहर से क्रिस्पी है अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। तो इस नवरात्रि आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और ऐसी ही बहुत सारी नवरात्रि स्पेशल व्रत रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।